और इसे पी के ना आपके बच्चे भूल जाएंगे कोल्डड्रिंक पीना किसे कहते हैं, केवल इसे ही पियेंगे और बोलेंगे मम्मा और बना दो और बना दो। इसलिए मैंने लिए हैं ये आधा किलो नींबू। आधा किलो नींबू से मैं बना रही हूँ, आप चाहे तो ढाई सौ ग्राम से भी बना सकते हैं। पहले आप ट्राई कर लें, अगर आपको पसंद आता है तो आप ज़्यादा बना लें। तो चलिए बनाते हैं।
ये मैंने जो नींबू लिए हैं इनको सबको कट करके रख लूँगी और फिर इनका सबका एक साथ मैं जूस निकाल लूँगी। तो इसलिए सबको एक ही साथ कट करके रख रही हूँ। और इस रेसिपी को बनाने के बाद, मतलब इस सिरप को बनाने के बाद आपका काम बिल्कुल आधा हो जाएगा। आपको जो नींबू पानी बनाने में समय लगता है ना, वो आधा क्या आधे से भी आधा हो जाएगा। अगर आपको एक मिनट लगता है वो, तो वो पंद्रह सेकंड में होने वाला काम हो जाएगा आपका। तो अब ऐसे मैं इसका सारे का रस निकाल लूँगी, फिर आपको आगे का प्रोसेस दिखाऊंगी। और इससे ये आप इसे रेसिपी को नाम दे सकते हैं इंस्टेंट नींबू पानी। देखो मैंने सारे नींबू का रस निकाल लिया और इन छिलकों को भी आप फेंके ना, इन्हें भी हम एक अच्छी वो चीज़ बनाएंगे इनसे भी। अभी मैं आपको वीडियो में आगे इसका भी यूज बताऊंगी। तो गैस ऑन करने के बाद मैंने इस पर चढ़ा दिया एक भगोना और इसमें मैं चढ़ा दूंगी पानी। मैंने एक किलो के आसपास चीनी ली है, एक गिलास पानी डाल दिया है। तो ये मुझे थोड़ी ज़्यादा लग रही थी चीनी, क्योंकि मैंने नाप के मतलब तोल के नहीं ली है, अंदाजे से ली थी, तो मैंने थोड़ी चीनी बचा ली है। तो ये अच्छे से चीनी पिघल जाएगी, लेकिन मैं आधा गिलास पानी और डाल रही हूँ। तो एक किलो चीनी में डेढ़ गिलास पानी मैंने इसमें डाल दिया है। और ये नींबू का रस अभी हम बाद में डालेंगे जब चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। और बीच में एक दो बार आप चला दें ताकि चीनी नीचे लगे ना, वैसे लगती नहीं है लेकिन फिर भी चलाना ठीक होता है। तो इसे मैं इसको देखो बिल्कुल घुल गई है चीनी, थोड़ा सा कोई बारीक दाना बचा है हल्का फुल्का, वो भी हम अच्छे से घुलने देंगे इसको। और हमें चाशनी नहीं बनानी है इसकी क्योंकि बहुत देर पकाना है, लेकिन चीनी बिल्कुल घुल वो चाहिए, दाना नहीं होना चाहिए, घुल जानी चाहिए इसमें, इतना हमें इसको पकाना है। और आप इसको जब ये पक जाएगी, देखो कितना अच्छा सा कलर हो गया इसका, ट्रांसपेरेंट सा, बिल्कुल घुल चुकी है चीनी इसमें। और ऐसा आप चमचा झाड़ के इस तरह और हल्का सा ऐसे देखो ये हल्का सा चिपक हो रहा है ना, चिपक, बस इतनी हमें ये पकानी है, तार नहीं बनाना है हमें इसे। अगर आप इसे रख देंगे तो ठंडी हो जाएगी तो इसमें तार भी बनने लगेगा, पर हमें तार नहीं बनाना है। और अब हम इसमें डाल देंगे नींबू का रस जो हमने अभी निकाल के रखा था सारा। और ये आधी किलो नींबू का रस है, आप चाहे तो ढाई सौ ग्राम से बना सकते हैं, आधा किलो चीनी ले लें, ढाई सौ ग्राम नींबू का रस ले लें और पानी भी कम डालें चीनी में। तो अभी हम इसमें भी अच्छे से बॉईल आने तक इसे पकाएंगे। ये देखो कितना अच्छा सा ये एक सिरप तैयार हो गया है। और इसे जब ये पक रहा था बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही थी इसमें से।
और यकीन मानिए ये बिल्कुल ही आपके काम को आधा कर देगा। एक बार आप बना के रख के इसको देखिए। अब मैंने गैस ऑफ कर दिया, देखो इसकी कितना ट्रांसपेरेंट है। और इसको बिल्कुल ठंडा होने तक हम रख देंगे। अभी देखो बिल्कुल ठंडा हो गया है। और ठंडा होने के बाद देखो बिल्कुल भी गाढ़ा नहीं है ये, जैसी स्थिति में हम इसे छोड़ा था वैसी ही स्थिति में ये है। ऐसा नहीं है कि चीनी की चाशनी बन गई है, चारों तरफ जम गई है। तो ये हमने अब ये मैंने एक कांच की बोतल ली है, हम इसे इसमें भर के रख लेंगे। आपके पास जिस तरह की भी बोतल हो आप उस तरह में रख सकते हैं, वैसे कांच की में रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। तो इस तरह आप ये कांच के जैसे हमारे पास कोई डब्बा होता है, जार होता है, आप उसमें भी भर के रख सकते हैं, चमचे से निकाल लें। तो आप मैंने ये एक बोतल में भर दिया है, ऐसे मैं फ्रिज में रखूँगी। और अभी मैं आपको इससे बना के जो ये सिरप बचा है, और इतना मेरा ना ये साढ़े सात सौ के आसपास, साढ़े सात सौ एम एल की बोतल है, ये भर गई है और ये एक गिलास अभी और बचा है। तो जैसे एक किलो चीनी थी तो उससे ये एक लीटर के आसपास हमारा सिरप बन के तैयार हुआ है, क्योंकि पानी तो थोड़ा जब खदकती है जल भी जाता है। और देखो अब सर्व करने का तरीका ये है कि आप इसको गिलास में जो हमने सिरप बनाया है तीन से चार चम्मच डाल लें इसको। ये मैंने इतना इसमें सिरप डाल लिया है। तीन से चार चम्मच डालने के बाद आप इसमें डालें काला नमक आधा चम्मच और ठंडा पानी डाल दें इसमें अच्छे से आप, और ये आपका नींबू पानी एकदम रेडी है। और अगर आप किसी मेहमान को सर्व कर रहे हैं कि भाई आया है कोई, तो उसमें ठंडा पीना है अच्छा सा, तो इसमें आप आइस क्यूब डाल दें और थोड़ा सा नींबू के एक स्लाइस से इसको गार्निश कर दें। थोड़ा सा आप इसमें पुदीना भी रख सकते हैं, ठीक है।
लीजिए जी, बनके तैयार है नींबू पानी। और आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर करना, बना के देखना कि कैसी रेसिपी बनती है और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करना, कमेंट करके बताना कि आपको कैसी लगी ये रेसिपी। और मैं अभी इसको बच्चों को देती हूँ, देखती हूँ बच्चों का रिएक्शन क्या है, वो कैसा इसका टेस्ट बताते हैं। तो चलिए आपको भी दिखाते हैं। ठीक है, बताओ कैसा बना है? अच्छा है, बहुत अच्छा।
हाँ।
मतलब जो रियल हम बनाते हैं और ये, इसमें कुछ फर्क लगा? ये टेस्टी है ज़्यादा? अरे वेरी गुड। अब को ये वाला जो हम बनाते हैं वैसे नींबू निचोड़, उससे ज़्यादा टेस्टी लगा अब को ये वाला। बताओ पायल कैसा बन रहा है?
बढ़िया।
और ये मजाक नहीं है कि बच्चे जबरदस्ती कह रहे हैं बढ़िया, ये वाकई में बहुत अच्छा बना है। बिल्कुल आप ऐसी फीलिंग ले सकते हैं जैसे जैन शिकंजी वाले के यहाँ आती है ना, वैसी। और अगर आपके पास शिकंजी मसाला है तो आप वो भी डाल सकते हैं, नहीं तो मैं अपने ही चैनल पे अभी जल्दी ही शिकंजी मसाला की भी एक रेसिपी शेयर करूंगी, तब आप देखना, उसे डाल के ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और इसे आप अब सोडे के साथ भी बना सकते हैं। थोड़ा सा नमक डालो और इसके पुदीने के पत्ते क्रश करके डाल दो और सोडा डाल दो और ये सिरप डाल दो, ये उसके साथ और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो आप बना के देखिए जिसके। और इसे पी के ना आपके बच्चे भूल जाएंगे कोल्डड्रिंक पीना किसे कहते हैं, केवल इसे ही पियेंगे और बोलेंगे मम्मा और बना दो और बना दो, जैसा अब बोल रहा है। अब मैंने सेकंड गिलास भी पी लिया है। अरे आप इसे फ्रिज में ना टू मंथ भी स्टोर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ऐसे बोतल में भर के। अब मैंने ये बना लिया है, जब ये खत्म हो जाएगा हम नेक्स्ट बना लेंगे। बनाइए आप भी।
तो बग्घी पर जाएंगे हम सब लोग पैदल। तो आप सब सबके लिए आपकी बार जब कथा करवाएंगे ना तो सबके लिए बग्घी करवाया जाएगा। बोलो बिहारी लाल की, वृंदावन बिहारी लाल की जय जय। बैठ जाएंगे जो माताएं खड़ी हैं ना, बैठ जाएंगे। कल तक नाम लिखवा लेना, नाम से वंचित कोई नहीं रहेगा। बैठ जाएं।
देख लेते हैं छिलकों का हमें क्या करना है, इन छिलकों से हम क्या बना सकते हैं। तो ये मैंने एक डब्बा लिया है और ये लिए हैं मसाले इस चम्मच से, दो चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच लिया गरम मसाला, दो चम्मच लिया है नमक। इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें कोई हमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो इन सबको मैंने मिक्स कर लिया है और ये इस तरह मैं छिलके इसमें डाल दूँगी और इसमें ऊपर से डाल दूँगी दो चम्मच नमक। अब ये ये भी डाल दिए मैंने कुछ और छिलके इसमें, अच्छे से दबा देंगे। अब फिर दो चम्मच मसाला डाल देंगे, जो ये भी मसाला है इसमें।
और मैं इसको चीनी वाला बनाने वाली थी, लेकिन पायल ने बोला नहीं मुझे नमकीन ही खाना है, आप ऐसे ही बनाओ, तो इसलिए मैंने इसमें चीनी नहीं डाली है। ये आपका खट्टा अचार बनेगा। तो ये अच्छे से आप इसको दबा दें नींबू को इसमें। और ये छिलके हैं तो अच्छे से नीचे को प्रेस हो जाएंगे, इनमें से ज़्यादा पानी भी रिलीज नहीं होगा। लेकिन ये कुछ दिन बाद बहुत अच्छा सा पानी रिलीज कर देंगे, उसी में ये गल जाएंगे। चाहे तो आप इसे धूप भी दिखा सकते हैं। तो ये सारे छिलके मैंने इसमें दबा दिए और ये सारा मसाला मैं इसी में फिल कर दूंगी और अच्छे से दबा दूंगी इसको। और ये डब्बा छोटा नहीं है, इनके लिए इतना डब्बा ठीक है, क्योंकि जितने आपस में मिल के रहेंगे उतना ही अच्छा इनका अचार बनेगा। तो ये मैंने इसमें भर दिया। देखो थोड़ा थोड़ा पानी रिलीज भी होने लगा है नमक लगने के बाद। और ये कुछ दिन में आपका डब्बा पानी से फुल भर जाएगा। आप इसे धूप भी दिखा सकते हैं, ठीक है। तो आप इसे धूप में रखिए। अगर आपको इसमें चीनी डालनी है तो इसमें तीन दिन बाद आप इसमें तीन चार चम्मच चीनी भी डाल सकते हैं, उससे ये और भी अच्छा हो जाएगा। देख रहे हैं पानी छोड़ने लगे हैं नींबू थोड़ा थोड़ा, तो काफ़ी रस रह जाता है। जब हम इससे रस निकालते हैं उसके बाद भी इसमें काफ़ी रस रह जाता है। तो आपका ये बढ़िया एक अचार बन के तैयार हो जाएगा। तो चलिए मिलती हूँ अपनी और किसी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते एंड बाय बाय।